हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है विनय और आप देखना शुरू कर चुके हैं vinaykipathshala। आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कक्षा 9 गणित प्रश्नावली 1D और उसका प्रश्न नंबर 3, और वो हमारा दिया गया है कि निम्नलिखित संख्या युग्मों के बीच स्थित चिन्ह के स्थान पर greater than equal to less than में से उचित प्रतीक लगाइए। चिन्ह जो है इनको हमें यहाँ पे फिल करना है, कौन सा चिन्ह आएगा। ठीक है, तो पहला प्रश्न है हमारा इसमें mod of seven minus two, mod of seven minus mod of two, इनका मान हम लोग निकाल के देखेंगे। निरपेक्ष मान सात माइनस दो, तो सात में से दो गए पाँच, इधर सात का निरपेक्ष मान, निरपेक्ष मान का मतलब ये होता है अगर अंदर माइनस चिन्ह होगा तो वो हमारा हट जाएगा, सिंपल सी बात। तो ये हो जाएगा सात माइनस दो, इधर भी हमारा पाँच आएगा क्योंकि अंदर माइनस चिन्ह है ही नहीं जिसको हटाएं, और इधर भी पाँच आएगा, तो पाँच और पाँच बीच में काहे का चिन्ह आएगा, बीच में चिन्ह आएगा बराबर का। ठीक है, तो ये हमारा इसका आंसर आ गया, समझ गए आप। आगे दिया गया है mod of eight minus minus three, यहाँ पे देखो माइनस का अंदर गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा आठ धन तीन, ये हो गया, और मॉड का लगा चिन्ह। यहाँ पर आठ का मॉड होगा आठ माइनस माइनस तीन का मॉड होगा प्लस तीन, क्योंकि माइनस का चिन्ह जो है हट जाएगा। आठ और तीन कितने हो गए ग्यारह, इधर आठ में से तीन गए पाँच। अब देखो ग्यारह बड़ा है कि पाँच बड़ा है, तो यहाँ पे हमारा आएगा ग्यारह बड़ा है, इसलिए ये चिन्ह रहेगा। जो ये हिस्सा होता है खुला हुआ वो बड़ी संख्या की तरफ रहता है, जो नोक होती है वो छोटी संख्या की तरफ होती है। तो हमारा ये इस यहाँ पे आंसर आ गया। ठीक है, आगे देखो माइनस नौ माइनस तीन, तो माइनस नौ और माइनस तीन कितने हो गए माइनस बारह, और मॉड का लग गया चिन्ह। यहाँ पे माइनस नौ, तो ये माइनस हट जाएगा मॉड की वजह से, तो ये हो जाएगा नौ, और इधर माइनस तीन जो है वही बना रहेगा। माइनस बारह में माइनस का चिन्ह हट जाएगा तो यहाँ बचेगा बारह, और नौ में से तीन जाएंगे बचेंगे छः। अब यहाँ पे देखो भाई बारह बड़ा है कि छः बड़ा है, आप लोग खुद बताओ। बारह दो गुना है छः से, तो ये चिन्ह रहेगा इस तरफ और यही आ गया हमारा इसमें आंसर। ठीक है, आगे इस तरफ एक प्रश्न और दिया गया है थ्री माइनस फाइव, तो यहाँ पे बचेगा माइनस का टू, और ये मॉड का लगा है चिन्ह, तीन का मॉड तीन माइनस पाँच का मॉड पाँच। अब ये देखो माइनस चिन्ह हट जाएगा, बचेगा दो, यहाँ पे माइनस चिन्ह रहेगा माइनस दो। अब दो बड़ा है कि माइनस दो बड़ा, यहाँ पे हमारा बड़ा है दो, तो ये इस तरीके से आएगा चिन्ह, माइनस की संख्या हमेशा छोटी होती है, और यही हमारा आ जाएगा आंसर। तो ये था प्रश्न नंबर तीन। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। और अब चलते हैं प्रश्न नंबर चार पर। तो यहाँ पे हमारा प्रश्न नंबर चार है कि अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री के बीच दो अपरिमेय संख्याएं ज्ञात करो।
दोनों प्रश्न जो हमने लिखे हैं इसमें दोनों प्रश्न जो है उसमें अपरिमेय संख्याएं बतानी है और यहाँ पे बहुत ध्यान से देखो कैसे हम लोग अपरिमेय संख्याएं लिखते हैं। तो देखो अंडर रूट टू का मान कितना होगा, सबसे पहले हम लोगों को ये निकालना है। तो कुछ लोगों को पता है दशमलव में, बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो सीधी सी बात है, किस संख्या का हम उसी संख्या में गुणा करें जो दो आ जाए। जैसे अंडर रूट चार का मतलब क्या होता है, अंडर रूट चार का मतलब होता है उस संख्या का उसी में गुणा करें तो चार आए, यानी दो गुणे दो बराबर चार, तो ये एक दो बाहर आ जाता है, इसका मतलब दो इसका वर्गमूल है। इसी तरीके से रूट टू का यहाँ पे हम निकालेंगे तो ऐसी कौन सी संख्या होगी जिसका उसी में गुणा करें टू आ जाए। यहाँ पे देखो एक दशमलव चार, एक दशमलव चार का अगर एक दशमलव चार में गुणा करेंगे तो ये दो अंक बाद दशमलव लग जाएगा, एक दशमलव नौ छः आ गया, मतलब दो के करीब। इसका मतलब ये है रूट टू का मान एक दशमलव चार से शुरू होगा, आगे जो भी हो, ठीक है। उसी प्रकार रूट थ्री का मान अगर हम ज्ञात करेंगे तो ये हमारा आएगा एक दशमलव सात, एक दशमलव सात का गुणा करेंगे तो दो दशमलव आठ नौ, यानी एक दशमलव सात से शुरू होगा। अगर यहाँ पे आठ लिख देंगे एक दशमलव आठ तो वो तीन से ऊपर हो जाएगा, तो ये एक दशमलव सात से शुरू होगा, ठीक है। अब देखो अगर आप आगे भी निकालना चाहते तो आगे भी इस तरीके से देख सकते हैं, नहीं तो अगर इसका मान याद है तो बहुत अच्छी बात है। जिन जिन लोगों को याद है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं रूट टू और रूट थ्री का मान कितना होता है दशमलव में। तो यहाँ पे देखो अब हमें इसके बीच की संख्याएं निकालनी है एक दशमलव चार और एक दशमलव सात, तो हम यहाँ पे लिख देंगे रूट टू व रूट थ्री के बीच की दो अपरिमेय संख्या बराबर। तो देखो एक दशमलव चार के बाद आता है एक दशमलव पाँच, तो एक दशमलव पाँच जीरो पाँच जीरो जीरो पाँच जीरो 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 पाँच जीरो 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 जीरो, क्या करते हैं संख्या लिखी फिर एक जीरो, उसके बाद संख्या लिखने के बाद दो जीरो, उसके बाद संख्या लिखने के बाद तीन जीरो, उसके बाद संख्या लिखने के बाद चार जीरो, इस तरीके से हम बढ़ाते जाते हैं। तो एक संख्या ये हो गई, एक यहीं पे हो सकती है एक दशमलव छः, या क्योंकि सात है ना यहाँ पे, छः शून्य छः शून्य शून्य छः शून्य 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 छः शून्य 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 शून्य, इस तरीके से ये संख्याएं हमारी आ गई अपरिमेय संख्याएं, क्योंकि ये रिपीट नहीं हो रहे हैं, बदल रहे हैं, ठीक है। तो ये आंसर आ गया। बहुत से नंबर हो सकते हैं, एक दशमलव चार और एक दशमलव सात के बीच में इनफाइनाइट अपरिमेय संख्याएं हो सकती हैं और उसमें से हमने कोई दो संख्याएं लिख दी है, ठीक है। प्रश्न नंबर पाँच है इसी प्रकार दो और दो दशमलव पाँच के बीच में दो अपरिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो अब देखो आप लोग अपरिमेय संख्याएं लिखना सीख गए हैं। यहाँ पे देखो बहुत आसान है, दो है यानी दो दशमलव जीरो, तो दो और दो दशमलव पाँच के बीच की दो अपरिमेय संख्याएं, पहला दो से दो दशमलव एक शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य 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 एक शून्य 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 शून्य, इस तरीके के हो गई। दूसरी जो है दो दशमलव दो शून्य एक, एक नहीं यहाँ पे डाल दो दो, वैसे एक भी डाल दोगे कोई दिक्कत नहीं है। दो शून्य शून्य दो शून्य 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 दो शून्य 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 शून्य, इस तरीके के आप लोग संख्याएं लिख सकते हैं। अगर और आगे लिखना तो दो दशमलव तीन शून्य तीन शून्य शून्य इस तरीके से। और आगे की लिखनी हो तो दो दशमलव चार चार शून्य चार शून्य शून्य चार शून्य शून्य शून्य, इस तरीके से हम लोग कई संख्याएं लिख सकते हैं। और उसी प्रकार दो और दो दशमलव पाँच के बीच भी हमारी कितनी संख्याएं हो सकती हैं, अनंत अपरिमेय संख्याएं हो सकती हैं। ठीक है, तो ये था हमारा प्रश्न नंबर पाँच। और अब चलते हैं प्रश्न नंबर छः पर। तो देखो छठवां प्रश्न भी हमारा है कि एक व दो के बीच एक अपरिमेय संख्या ज्ञात करो। बिना कोई टाइम वेस्ट किए सीधा सा हम लिख देंगे एक दशमलव एक शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य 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 एक शून्य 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 शून्य, इस तरीके से ये संख्या हमारी कैसी हो गई, अपरिमेय संख्या हो गई। यही हमारा आंसर आ गया। वैसे रूट टू रूट थ्री ये सारी संख्याएं जो है कैसी होती हैं, अपरिमेय होती हैं, और ये एक और दो के बीच में भी हैं, तो इनको भी आप लिख सकते हो। कुल मिला के अनंत अपरिमेय संख्याएं एक और दो के बीच में भी हो सकती हैं। तो ये था प्रश्न नंबर छः और आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर अवश्य करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।